ब्लॉग बॉस्टर मुवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें एने स्टुडियोज और बेल एकान दबाई फिर्ए सब्सक्राइब करें एकान देखने में स्सक्राइब करें एकान देखने में एकान अबाई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि किय मैं ऐखे हुंदंさん कर दो कर फार एम कर आद कर दो आ अ कर आपर अ आपने मुझे याद किया, तो के जरूरी काम ही होगा, सेवक हादिर है, तुम्हारी जेल में खतरनाक कैदी है, चाहिए जानते उसे, बहुत अची तरह जानता हूँ, पाँच छे कुन का चुका है, फर एक भी सावित नहीं हुआ, उसे आज रात दस बजे एक खंटे के लिए बाहर निकालना है, बाहर निकालना है, बगर क्यों, उससे हमें खोन करवाना है, तो क्या उसे चाय पिलाने के लिए बाहर निकालोगे, उसे आज रात किशोरी लाल का प्रून करता है साल कल तक जो हमारा नौकर था वो आज हमारी बराबरी करने चला है इससे पहले कि वो कल खड़े होकर हमारे सामने नीलामी की बोली-बोले उसे खत्म करता है विक्की बाबु वो स्पेशल सल में बंध है उसे निकला बहुत मुश्किल है मैं उसे नहीं निका सकता मैं ना सुनने का आदी नहीं हूँ तुम ये काम कर रहे हो समझे है यह सर आज रात थिक तस बचे मैं बिजली का में स्विच ओफ करतूगा तीन मिनिट के लिए अंधिरा हो जाएगा खत्रे की गंडे भी नहीं बाब सकेगी तुम्हारे सेल का ताला भी खुलाओगा और उसे तीन मिनिट में तुम्हे इस जेल से बाहते कर सकता हूँ तास राइट ये बढ़ो इसमें बाहर लाकर क्या करना है ये लिखा है ठीक रा अधर ऑगुगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग झाल झाल कोन, येटल हूईяж ब सब्सकों में ही हाई है हाइ, हाइ! हाई! एक कैदी तो जिल से भागने की कुशिश करेगा ही, क्योंकि वो अपरादी है, लेकिन उससे बड़ा अपरादी वो है, जिसने उसे जिल से भागने में मदद की है, ये तो बड़े शरम की बात है, वो तुम में से कोई है, बताओ, वो कान है, नीचे क्या देख रहे हो, मेरी आखों में आखे मिला कर देखो, जब खत्रे का अलाम बजा तो तुम कहा थे, सर, अलाम तो मैंने ही बजाया था, मैंने पूछा तुम कहा थे, आपने ओफिस में, पावर कॉंट्रल लूम में तौर्च लेकर गए थे, तौर्च लेने का ताइम ही नहीं था, लेकिन फ्यूज पर तो तुम्हारी उगलियों के निशान है, इसका मतलब तुम्ने फ्यूज चुआ था, नहीं सर, फ्यूज तो मेरी उगलियों के निशान होई नहीं सकते, क्योंकि फ्यूज को अपना हाथ तक नहीं लगाया, और म विना टॉजलि यह मgen-पावर रूम में जाते हो फिर उसको चेक हिए बिना तुम में स्वििच आॉन कर देते हो ना हैसल से क्यूकर तुम जानते थे कि कुछी देर पहले कुछी देटे तुम नहीं में स्विच आफ किया था और तुम वही पे खड़े थे यह अगलके तो, आपको है दो जो प्रॉछ आप मुझे भाद नहीं सकते मैं भी आपसर हूँ और आपसर पर हाँ बना गए कानूनी है जायर कानुनी है यह कैदी की कोठ्षी कर ताला खुला छोड़देना कानुनी है में पावर स्विच अफ करता है वह कानुनी है कैदी को भगाने के लिए एक लाग रुपए लेना कानोनी है पॉल खो पुज एक लाग नहीं सर्फ 30,000 को लेता है 13,000 बूल विल किसस ने दिया है बूल जांगो बताई आधीजा मुझे नियुक्ता हूं एक अद्मी तीन मिर्ट में सुट्पिश लिए 30 अद्म आदी ते काईपने की अजुक्ता है कौन है वो आदीजा है मैं तो धर जाता हूं मैं पहले उसे कभी देखा है नहीं नहीं तो पकड़ा किया सेवक ने तो अपना काम पूरा कर लिया था लेकिन जेलर ठीक उसी वक वहां पर पहुंच गया क्या नाम है उसका सिध्धान सिध्धान नाम है उसका काफी हिकुडू किसम का आदमी काफी संथ जेल के सारे कईदी उसे हिटलर के नाम से जानते है हिटलर के नाम से पूरी जेल में उसकी देशत है साला किशोरिलाल किसी भी कीमत पर शराब कठेका छोड़ने वाला नहीं है अब क्या होगा निलामी से पहले मैं किशोरिलाल से मिलना चाहता हूँ तुमने मुझे यहां क्यों बुलाया तुम अच्छी तरह से जानते हो कि हमने तुम्हें यहां क्यों बुलाया और तुम यह भी अच्छी तरह से जानते हो कि हर साल शराब का ठेका अमारे भाई के नाम पर छूदता है और ये सब जानते हुए भी तुम्हारे रास्ते में आते हो तुम्हारी धंकियों से दरने वाला मैं नहीं हूँ जिसके पास दौलत होती है वही जंग जीतता है अगर तुम्हारे भाई में हिम्मत है तो मुकाबला करके बताओ आज तुम्हारी इतनी हिम्मत जो हमसे जबान लड़ाने लगा कल तक हमारे टुकडों पर पलने वाला हमारे नीचे काम करने वाला आज हमारे सामने उचे सुर्वे बोलने लगा है हमसे मुकाबला करने चला है अंकोष राज अगर तुम्हारा एक हाथ उठेगा तो मेरे चार हाथ उठेगे और यह सौदत में बहुत महंगा पड़ेगा और अब हमारी और तुम्हारी मुलाकात कल होगी कल आपने उसे ऐसे जाने दिया कल दुम्हारी मुलाकात क्री और हाथ तुम्हारी अपने बहा है कल दुम्हारी मुलाए कि यह लो पैसा देने के लिए मेरी मनाई नहीं है लेकिन टाइम पैसा वापिस ही नहीं मिलता नहीं सेट जी इस बार आपको शिकायत नहीं होगी कल शराब का टिंडर खुलते ही एक महीने के अंदर आपके पैसे मिल जाएंगे यह वादा अपने भाई अंकुष को बता देना बात बात में टेमपल लूस करता है वो आदमी हिस बार नहीं होगा सेटी चलता हूं कि आपके अपके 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 आपके आवाद करती हैं मुझे भी काने सुनने हैं मैं जया धरी, अगर आपके अपके गाना यसमात आता है यह भूम बूठाई है और उसको ने मुच्छाई है क्या यह यह? इक्या बत्तमी जी है, तिक्ताने में करातेगी प्रैक्टिस कर रहाँ आप अची तरह से प्रैक्टिस करके, दुनिया के सबसे बड़े ऐखे बनजाओ मैं यह गाने कहीं और सुन लोंगी समझें? प्रैक्टिस करा प्रैक्टिस किया करें क्या ना करें ये कैसी मुश्किल हाए कोई तो बता दे इसका हल्स और मेरे भाई या गाना है ची चाहता है कि मैं नाच्टी ही रहूं तो नाचो न भावी रादी क्यों न हम ये गाना सुनते हुए कैरम भी खेलें वाव वाव अडिया बावी पंद्रा से मेरे एक्जाम्स है लेकिन पढ़ाई में बिल्कुल दिल ही नहीं लगता अरे पढ़ाई करकी कौन आगे बढ़ा है मुझे ही देखो आखे लॉकर की मैं हाउस भाइफी बन गई ना अरे ओरते कितना भी पढ़ाई करें उन्हें आखे घर बैठकर खाना ही बिल्कुल सही का भावी भावी बावी बावा गए बदाल मैंड यहा खषके शाफ्टरण नियु के नो भादी यहां वड़ा कैसे चल रहे है अची चल रहे है बहाइए बहात अची बहात अची बहाँ एग्जाम कब है 15 आर मुना तुम्हारा टैडी मेरे एग्जामे कसा और टैडी यह रहें मेरे मार्क्स लेकिन तुम्हारी हम्राइटिंग अच्छी नहीं है ठीक कर लिया करो यह जी कॉफी पता है इस साल छोटी क्लास में फरस्ट राएगी पिचारी बहुत बढ़ाई करती है और देख लेना बड़ी इस साल भी यह पास कर लेगी कोई अच्छा सा लड़का देखकर इसकी शादी करा दो है कोई नजर में आ लड़का तो ऐसा होना चाहिए पड़ा लिखा और नौकरी कर रहा हो अपनी जिम्मेदारी ठीक से समझ रहा हो वैसे तुम्हारा वो प्यारा सा दिवर कहा है बेचारा भटक रहा होगा नौकरी की तलाश में तुम हमेशा उसकी गलतियों पर परदा डालने की कोशिश करती हो मैं अपने भाई को अच्छी तरह से जानता हूँ ये क्यूं नहीं कहती कि अपने आवारा दोस्तों के साथ कहीं मस्ती कर रहा होगा उस जलने मेरी पेशती की है बहुत बुरा किया उसने उसने मुझसे बंगा लेकर अब भी मौत को आवात दी है कि मैं उसको जंदाने चोलू का जंदाने चोलू का क्यों भाईजा आपका भी इसके साथ खुदकुशी करने गई रादा है क्या क्यों रादा पभी अचुक्षक अचुक्षक तो ते अचुक्षक कर ए अचुछ अरे अमर अमर क्या कर रहा है तू तूझे यह सब नहीं करना चाहिए तेरे भाएग जिमिदार अफसर है मैं जानता हूं Monty लेकिन जब भी कोई मेरे भाई के बारे में कुछ बुरा कहता है तो मुझसे बरताश्ट नहीं होता चल ठीक है अब रहने देना पॉपकॉन खाएगा पांच रुपे है मेरे पास एक पुछाय मेरे तेरे घर आने का हाँ भाईया सोरे बुदो लो एक खाना लगाती हूं चलो अरे भाबी आएस्था तेरे बोलो भाईया जाग जाए पाटू बाबी आज मैं और मॉंटी एक ऐसी जगे गए कि मैं तुम्हें क्या बताओ वहाँ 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 खाना चलो क्या खुश्बू आ रहे यह बाबी तुम कितनी अच्छी हो इतनी जाथ तक क्या कर रहे थे इसे खाड़ा तो खा लेने दो आप चुब रहे यह बोलो कहा गए थे कुछ नहीं यह कुछ नहीं का क्या मतलब सड़कों पर भटक रहे था क्यों घर नहीं आ सकते थे बोलते क्यों नहीं क्या बोलू जल्दी घर आता हूं तो आपके बेकार सवालों के जवाब देने पड़ते मुझे अच्छा तुम कोई नौक्री क्यों नहीं कर लेते हैं आज कल बिना सिफारिश और शिवत के तो नौक्री कि इसमें चाहे मेरी जिंदगी क्यों न बर्बाद हो जाए अरे आखिर आपको मेरी क्या चिंता है मुझे तुम्हारी चिंता क्यों होगी मैं तुम्हारा दुश्मान हूना देखा जो भाई मेरे समने नजा नहीं उठाता था अज बराबार का जवाब दे रहा है किसी को लग कि था कि इसमें भाई में चुकिया कि गलत को सही और भाई रहा था राख़ायद्य को रह जबमेरा हुदार्योट्स के घरए कयान नहीं वजाब तुम्हारे हुआ थाया कि तुम आई खादकाला रही तुम्हारे लाट-पयान से अरहा है लो पbourne इसी बात में पंच जाएग नहीं सुवा सुवा बड़े भईया की क्या बात करना वैसे भी तुझे भईया की आदब तो मालूमी है ना। बिना डाटे उन्हें खाना हाजम ही नहीं होता और वैसे भग्वान किस लिए दिए जाचू एक कान से सुनने के लिए और एक कान से निकालने के लिए, येश भगवान ने एक दिमाग भी बनाया है उसे अच्छे काम में इस्तेमाल करने के लिए यह अरे यह क्या भावी मुझे तो चाहिए थी एक्सरसाइज के बाद शरीर को ताकत की जरूत होती है और ताकत मिलती है दूद से इसलिए दूद जो है उच्छा पी जाओ वरना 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 क्या कर लोगी भावी भाया से शिकायत कर दोगी अरे मैंने भाया से ना डरने का इसकास तो है नाम हिटलर क्या है इस घर को जंग का मैदान बना दिया है एक बात बता भावी आपन पत्थर दिल पर फोल कैसे होगा दिये मेरी जादू से अरे तुम्हारे बही या तो बहुत हिटलरी जारते थे पीर मेरी जूलफों की जाल में ऐसे फस गए कि आखों से प्यार और होटों से इजहार करने पर मजपूर हो गए गालों से खेलू में होटों को छुलू में गालों से खेलू में ना पापा ना होटों को छुलू में ना पापा ना तेरी ये नाना कब होगी बोल जरा मेरी जाने जा गालों से खेलू मैं ना पपना होटों को छुलू मैं ना पपना गोरे गोरे गालों वाली काले काले पालों वाली तुने मेरा होश भुडाया तेरी ये बातों नहीं मेरा सुक चेन चुराया आज नहीं तो कल मानेगी जिल जानी मेरा कहना मैं न लडाएगी ना पपना चैना चुरायेगी ना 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 चकर चलाएगी ना पपना मिलने को आएगी ना पपना जिन्दगी चार दिन कुछ नहीं प्यार दिन यू जो तडपाएगी पीछे पचताएगी सुन मेरी दिल रुबा क्या तुझे है पता जिसम तु जान मैं होंगे कैसे जुदा कोरे का अगज पे लिखवाले जो कुछ है मेरा अपना सहरा सजयाओं मैं हाप तहाँ दोली ले आएऊं मैं धुलहन बनाओं मैं हाप तहाँ कलिया पिछाओं मैं हाप ताहाँ तेरी आखोते मेरे साजन दूर नहीं मुझे झो रहना गालों से खेलू में, होतों को छुलू में, पालों से खेलू में, पाहों में लेलू में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, धस, दस, दस, दसमा टीवी, टीवी वे, दसमा टीवी, चकरकान, मम, चारा, चिंगा, पोरी, दसमा टीवी आट, एमेन, तूचोर है, ये, मैं चयर हूँ, तूचोर, हूँ, चूरी क्यों ती मैं, ये, आपको होलर किसने बना है, आपको है, हे, हवाल्दार नहीं हूं, इनस्पकर निस्पक tabsर, व्ह, आप इंस्पकर हैं, ये वर्दी देकर पतानी चलतां जाथा क्या, आरे, डृसर ख वैसे क्या होते है रह वैसे शकल से मैं शरीफ लगता हूं मगर हूं तो चूर वैसे आप ड्रस से इंस्पक्टर लगते हैं मगर SHUT UP तो यह दास तो चोरी क्यों कीती तरगी वास्ते कीती मेरी तरख्की दलही सब्सक्राइब ? मैं इसमें!! कि बाप पकडएब ? बाप और शौरी है क्या नाम कैसे होगा ? मैंनुंपेकटर है ठीक है बाइ बीट में गर्या को थे बाप मानना पड़ते है कि आंण।ह्त पुरे तीवी को इसमें नुटीवी मिल गए है तवła गिदर है क्या बात है पुलिसस्वालों को इतनी अच्छी गिंति कैसे आने लगी क्या मतलब मेरा मतलब है जब कोई पुलिसितें कााल पकड़ से अधी लिधा कोड़ी सोदर जाओग delta अरे तुम्हारे मार से कोई सुधर जाए तो इस देश के कानून को मार की ज़रूरत है जब जोटे चोरों को दम देते रहते हो और बड़े चोरों को सामने दूम मिलाते हो आपके पास कोई असिस्टेंट नहीं है क्यों बार बार आपको शड़ा बोलना पड़ता है अगर अस आपके अच्टेंट वेडाए तो नहीं गार जिंड़ हो इसका प्रेंट पलुछा वड़े तो अभी आन्च्ट वाज़े लुचरों कोई एक काई और भी आपकेड आ पूछूंगा तू चोरी क्यों केते यूलूदेया पठिया मुच्छाणवच्छा शच्छा मेरे कमरे में टेलिविजन और हो सकते वीडियो के इंतिजाम कर देना ओके चाचाप ए देखो कैसा लगा ये कब लिया मैंने खरीद है तीन हजार रुपे में तीन हजार रुपे में इतना सस्ता एक मिनेट क्यों ये तो वो दसमा टीवी लगता मैंने तो इसे खरीदा है चॉरी का माल खरीदना झोर्म है जोर्म और तुम अच्छी तरह से जानती हो कि मैं इमांदर पुलिस अफ़तर हूं कभी देन लेता हूं तूम नहीं लेते हो तो क्या हुआ मगर मैं लेती हूँ इसी से तो ये टीवी आई है और तुम्हारी वर्दी भी मैंज भी चार बजगे अभी तक किसे बुलाइ निया ओ भाव कषाला बढ़त तो है तू तो बढ़ा किसमत वाला है याद हम सबसे पहले त्यरो नंबर आगे अगे अगे गडी बहुत अच्छी है मैं अच्छान काम इन मारम काम इन कहां तक पढ़ें आप बीए पास हूँ एमे क्यों नहीं किया लेकिन इस नौकरी के लिए मांगा था मांगा था पर अब हमारा माइन चेंज हो गया है जाओ पहले जाकर एमे करके आओ और हाँ जाते जाते बाहर सबको बोल देना के इंट भी हो गया है कि यूमे गो ना हरी यार बड़ी बतबीज लड़की है नौकरी वोकरी किसी को नहीं देना है बस खामखा इंटर्व्यू तो हमको क्यों सुबा से विटा रखा यार हरी मुझे क्या मालूम मैंने बठा के रखा है क्या मैं देता हूं इसको अच्छा सुर वो नौकरी मैंने त जाया करने की क्या ज़ूरत थी तुम बेरोजगारों के पस होता ही क्या है इंचन डिग्री और वक्त के सिवा जिस दौलत और खमन का नशा तुम अपने सर पर लेकर खूम रही हो न एक दिन कोल सरफिरा आएगा और इसे चूर-चूर कर देगा आज इस बेरोजगार से मु हाँैart यॉर इंचन यार ओनर ये घरों से टीवी चोरी करता है गुणा कबूल है कबूल है कबूल है कबूल है बिल्कुल कबूल मैं वाप मैं भगवान के सामने जूट बोल सकता हूं तो अगर है के सामने मैं सच बोलकर जेल जाना पसंद करूँ गा लेकिन आप जैसे अच्छे सच्छे नेग और इनसाफ पसंद्जत के सामने जूट बोलूगा तो बज़े नर्क में पी जगण्यमी जिए दिए साफ नर्क में पी नहीं मसका मारणा है? अच्छे खानदान के लगते हो, फिर चुरी क्यों करते हो? जग कभला करने के लिए जज सहाब, ये टीवी घर में होने से देश का कितना नुकसान हो रहा है, जज सहाब? tv घर में होने से बच्चे पढ़ा ही नहीं करते हैं पत्नि अपने पती की सेवा करने के बजाए कि सेवा करना पूर्ण, दो साल की सजा की जगह, एक साल की सजा वाँ, क्या इनसाफ है माई बाब, अरे एक साल थो क्या माई बाब, आपके हाँ जुन्दगी बर सजा भगतिते को तयार हूँ छे महिना कर दिया आप जैसे जज की इस देश को बहुत ज़रूर्त है बाप चार महिना कर दिया आपके चरंड कहा है जज साफ एक महिना कर दिया ओ जाए हो जाए हो इससे कम सजा नहीं होगी दूसरा केश पेश करो धन्यवाद धन्यवाद जज साफ की जज साफ हवलदार हैं इतना मारूंगा इतना मारूंगा बार नहीं पकड़ो चलो कि पालविक शॉट आप कि मैं कैया सरकार आव बक्षि आओ कितने कैदी लाए हो अरो बक्षि कहाँ बख्षता है किसी को लेकिन आज कल धंदा बड़ा मंदा चल रहा है उस्ताद दंदा तो मंदा चलेगा ही क्योंकि तुम्हारी दहशत से लोग जुर्म करना जो भूल गए है क्या बात कर रहे है इचलर साब क्या बात कर रहे है वो क्या है कि अपना स्टाइल ही कुछ ऐसा है तुम से जादा तुम्हारी बीवी की स्टाइल ही कुछ ऐसा है क्या बात करें? टुमारी दातारी के चर्चे हीत अप्यां से डिश्वत लेरा चुरू करते ही दातारी के चर्चे? रिष्वत के चर्चे आगर लेने चर्चे चर्चे चुरू होते है तो Śुट लेजा सुरू करते है रुझ बोलो कただदे गदाय ओंशRO तो तुम इस ज् bekannt आटी साउए यह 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 पांपने अपने आ हिए बीध्त में देखता हुं पन्द विसे लागए की चोड़ी करओ halten गाल इस युदर में को एक पांटीक चाहते हुरे तावा करूंगा लेकिन उससे पहले ये पुलिस वाले पकड़ के लाके अंदर करते से अब इसमें मेरा क्या का सुर्य साहब बोली आप अवल्दार केजी को कपड़े दे दो तेंकि साफ ये क्या देरिल है मैं अपनी दर कपुराना कश्टमर है अपने कोई हमेशा का परमेनन ड्रेस्ट चाहिए 999 जाने जाने जे वो कमरे का क्या आल है पानी पोचाओचा माराएं कि ने मच्छर बहुत हरान करता है मैं अचा जा तो फाइब सार होटल से स्पाइशल दिस मोगा दू अरे क्या बात पिरल साब बड़े बड़े देश का गबला करने वाले बैठेले वो खाना उनकुछ अजम होता है अपनों को थोड़ा स्पिशल चाहिए क्या कर डाल चावल में जरा पस्थर बिट्टी तरा कम होना तो जरा हो जाता है कपड़ा भी लेके जा चल अभी लेके जाता हूं आइंदा नहीं चलिगा खड़क चाहिए ध्यान डगना समझे अपने बच्पर को दूस्ते हाहा हा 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 ह सब रेडियेटर गरम हो गया तुम ठीक करके लाओ मैं चलता हूं नजदीक है ठीक है साब अप्यों अभाई हो यहाँ के हां पर दो अपकर खाई है अभी नहीं हा है सब डाए अपर आठीक है खाई हूं की अपरसा खांगम आ है हुआ है और हम अभाए है इस खर में यही आप होता रहता है यही तुम लोग के असलियत है और ये लाल बक्ती जलते ही तुम लोग शरीफों की तरह चुपचा पढ़ने लग जाते हुआ इतने धुरों तक तुम सब मुझे धोका देते रहे और इनका साथ देती रही तुम जंडियों की तरह नाजना गाना कुधना कोन कहेगा किया शरीफों का दर है आज के बाद इस घर में नाला होगा मैसमिध घुर न एंड़ी होगा आद अजिय को चुरिे आप श्रीबोगत ना चुरिबोगता है यह द कमलेन जलते ही अदर करती UP कर्द करता था कि लेकिन तुम्हारी जित की वजह से घर में टिवे लाना पड़ा अब देख लिया ना पढ़ना हर समय टीवी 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 इस टीवी ने तो बच्चों को बर्बाद कर दिया है कोई बरबंद नहीं हुआ है उनमें कोई बुरी अधत नहीं है वो तीनों तो उन्हें ये नाचक तुम्हारी वज़े से करना पड़ता है, क्योंकि तुम चाहते हो कि बच्चे हमेशा पढ़ते रहें, उनका नाचना, गाना, हसना, खेलना, शोर मचाना तुम्हें पसंद नहीं है, अरे बच्चे शोर नहीं मचाएंगे, तो क्या हम मचाएंगे, तुम्हें उनका खीवी नहीं तोड़ा है, बल्कि उनका दिल तोड़ा है, आज के बाद इस खर में आपके साथ कोई बात नहीं करेगा, सुनो, मैं तेरा मुर्गा, तू मेरी मुर्गी, मैं तेरा मुर्गा, तू मेरी मुर्गी, रूठिक नाचा, रुकबे दर्दी, दिल को जलाए, फिर मसका लगाए, फिछे बीजे आए, अब उताहे को मलाए, जानू मैं तो जानू तेरा सेहना न मानू, तेरा प्यार बलम है, तेरा मुर्गा, तू मेरी मुर्गी, रूठिक नाचा, रुकबे दर्दी, हाँ! फिल्मी हीरो की तरह रोमांस करू मैं, मिठु चक्रवर्ती बन के दान्स करू मैं, फिल्मी हीरो की तरह रोमांस करू मैं, मिठु चक्रवर्ती बन के दान्स करू मैं, हेए, आयम ए डिस्को टान्सर, डान्सकर, आयम ए डिस्को टान्सर, रोमांस करू मैं, शेक शेरोट के बन के रोड़ पर बनाऊंगी मैं तेरी भुरजी, चल पोड़, मैं तेरा मुर्गा, तु मेरी मुर्गी, तूठ के नाचा, नाचा, रुखवे तरती, हाँ! मेरी जिन्दगी है, चान तू मेरी चान है, मेरे सोने वाले अंडों की तू खान है, अरे समझो न मेरी जिन्दगी है, चान तू मेरी चान है, मेरे सोने वाले अंडों की तू खान है, गुट्र गुट्म, गुट्र गुट्म, गुट्र गुट्म, गुट्र गुट्म तूने भरी जमानी में मेरी होलत केजी पर देश चैपो मैं तेरा मुर्गा तू मेरी मुर्गी रुख इतना चाहा रुख बेदर दी तूझे टीवी में दिलाओंगा मान भिजा नया प्रिच ले आओंगा मान भिजा सिने मा दिखाओंगा पच्च भी खिलाओंगा लखरे उठाओंगा मान भिजा सुख दुख दोना मोसम के हम साथी साथे जनम के अब मान भिजाओ दिल पर सित छोड़ दे अब तू बस कर गर फिर भी तो ना मानी मर जाओंगा ओ जानी मेरे जिद के आगे हार गई ना कर तू गुंदा गरदी आना तू मेरा मुरगा आ मैं तेरी मुरगई रूख के ना जा आ रूख दे बरदी पाली क्या हुआ जी पोई सपना देखा किया जी दहीं जी ज payroll आए कि आनो शूजाओ ही ही है ही हुं तो तुम लुका क्या चाहिए जी हां सर काम की वी जरूरत है और पैसोगी भी सब काम भी मिलेगा और पैसा भी तुक दोनों चाहोत एक घंटे में पंच्ची सहार रुपय कमा सकते है हाँ हाँ एक गंटे में पच्छेस हजार काम क्या है कोज जाला मुश्किल नहीं है मगर हिम्मत और बहादरी के ज़रुवत है उसके आख तक्रिबत किजिए इन बाजों में ताकत भी है और दिल में हिम्मत भी लेकिन तो काम के बारे में क्यों पूछ रहा है जो भी कामें कर लेंगे औ कोटा रास्ता है तो फिर मास कीजिए हमने आपका वक्त बरबाद किया है चल मॉंटी एक मिनिट अमर अमर ऐसे मौके बार बार नहीं आते है मॉंटी और फिर जिंदगी भर समलने का बॉका नहीं मिलता तुझे काम करना है तो कर मैं चला अमर कौन है ये लड़का जो हमारे पर दुख के चला क्या ये जेलर से दांत का भाई है जेलर बहुत अच्छी उपरचुनिटी तुरे हाथ से गवादी हाहा जेल जाने का ओपरचुनिटी है ना कितना डरता है यार तू अरे मैं डरता नहीं हूं यार एक बात सुन ले तू जुर्म की दुनिया की जमीन में जबता है तो बार-दुनिया की नजरों में गड़ाए तू ते सारी लाए मन दक्राया रे सक्ते रूपियमें। राइट है आपकी तारीफ हा जिसने हम सब को बना है जर आपको एडा बना हमको तीरा बना है दस मिन्ट पे दस रुपय कमाने का एक मिनिट भाई साब एक मिन्ट देखे अगर दस रुपय इमान्दारी से कमा कर दे सकते आप तो थीक है बे इमानी के 10,000 रुपय हमें नहीं च वो सामने लड़की दिख रही है लड़की देख रहे हो हाँ देखा मैं इस लड़की को किड्नाप करूंगा और इसके बाप सा 2,000,000 रुपर दिमांड करूंगा तुम मझे हेल्प करोगे तो मैं तुमें 10,000 रुपर दूंगा यह लेकिन यह तो बहुत लंबा चाखर है आपने काया थैं कि दस मैं मैं बता बरहूंगा तो किनो मैन थीख है नया थी। कशी है अरे यार बिल्कुल सहिद दस मिनिट होगे ना यह एगर कई दर कंग अ इससरी बताओ तक बटनाब तो है ऐगा. कैसे किया जाए कैसे किया जाए ? जी तो वह आर्थ है यही वह आर्थ जिसे लड़की पखड़े की खाट रुमाल से ? वह रुमाल नहीं इस माल मेनने कुलयर वपम डाल टिया है पेहोशी की दवा तूम जाकर उस लड़की को ऐसे पखड़े ऐसे पेवची की दौआ का रण तरो मनें Maal, ऐस नातने हुआ क blending लडगे दो सकनधी तराँ, वोला है लड़ jour कमाल है चोड़ खोड़िस घोक का राइल में हुझे इसको भी बुलाया है क्या हम लो कम थे मुझे अछूँ आवार आवार आर एक गजूए कि आखे हैं और वार वारो जा करना वार्ट मेर प्रादे है दो हमेशन मेरा आइड आदर यह स्कुटता रहता है अब कहा है हुआ है कि दिखने कि अमना बचाया है अंक भाग ते तरहें नीची उतारो मुझे यह रहराई मैडम तुमने तो मेरा सारा प्लैन चॉपट कर दिया प्लैन क्या बोल रही यह बॉल रही है यह लोग मेरे ही आदमी थे और इन्हें किड्नाइप करने के लिए मैंने ही बुलाय था ताकि मैं अपने कंचूस पाफ से 50,000 रुपए निकलवा सकूं लेकिन तुम लोगों ने मे अगर हम दोनों आपको किड्नाप कर लेतें दस हजाए बाट लेंगे 40,000 अप रख लीजे क्या बोलता है गुरू वाव तरस अगूड आइडिया तुमारी नोकली पकी थैंक्यू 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 जो लॉलकी अपने बाप के साथ ऐसा कर सकती वह हम कर सकती वहाई किया देख रहे हो यह मैं नहीं वूमेन हूँ अम तो मैं भूमेन बोला है आप किसको ढूंद रहे हैं हाँ हाँ कल कुछ गुंदों ने मुझे किड्नाइप किया था और उसी वक्त किसी ने मुझे बजाय था बस उसे ही ढूंद रहे हूँ एड बिग्यां कई मतलड लगश है अवा हुआ अप जा मटल में और उन गुंड़ों मेंसे आपको इसने बचाया ना हो तो अपना ऊज़ भान तोन जानते हो अरे भुरी झानन को जानती हो तुम मुझे इसने मिलवाओ नहीं नहीं है लेकिन उनको मिलाने से मेरा मेरा इसने म तुम शायद उल्टा बोल रहे हो, जल्दी ढूडने के तो ज़्यादा पैसे होने चाहिए ने लड़कें के लिए हिसाब है जो बोल दिया बोल दिया सवधा बंजूर है बंजूर यह मेरा कार्ड है और लड़के को ढूडते ही 24 गंदे के अंदर लियाना तुम्हारी 10,000 तुम्हें मिल जाएंगे ठीक है ओक है बाबा बाबा दस जजार का सवाल है बाबा इस बंदे को रूंड़के तरी मिला था बाबा अब कहा होगा किदर होगा इस बंदे से मिला थे अरे ओमन साप हेलो कैसे अब बाबा मेरे किसमत है कौई धूडने आए अच्याउं नियुक्त थिक films अब्चमी को बता दूडने अई ति हुम और ये क्यों बताओं कि उसको जोडने आए ऑठ सेद्वान डाने अब्धतस यह ज सब्सक्रावियक, एक ग्रेट तुमने मुझे कुछ नहींबताए पर टमाने कुछ बताता हूं इंडरे तुम्हारे दस हजार रुपे गय cheva अब मैं तुम्हें क्यों बता हूँ कि मैं उसा ID को पढ़ लिया और मैं तुम्हें क्यों बता हूँ कि मैं उस ऐड्रेस पजाकर उसके घर पर मिलने वाला हूँ नहीं बताउंगा बेर करें ब्रहु कहाना किकिना बाप बहुस्अ चाइशेशेशेश्ट l northeast अजय हाथ आवे पैसे निकल गया बावावा पैसा बरबाद करने के लिए मेरे पास एक फूटी कोड़ी भी नहीं है फूटी कोड़ी कहा मांग रही हुँ डैड मैं तो पूरे दस हजार रुपे मांग रही हूं मैंने काना एक पैसा भी नहीं मिलेगा इतना सारा पैसा आप में अजया है है कि अधर कोको कौप कौन तुम लो क्या खड़ा और हाथ भी चाकू समझने होंधा तेनु के कार कुछ और यह अए हो ना मेरे घर में क्या करने आया हो अरे शेर में मुझसे और भी बड़े राइस पड़े होए हैं को तो उनका ना बता बता दू ज्यादा बात की तो चकु तेरे पेटु जोना मैंने बीजार रुपय चाहिए नकाल के दे अभी विशाजार रुपया और मैंने मैंने बैनत करकर के के रचाहि जोड़ा मैंने दूगा चाहिए जुआ पेटु ए जाना पिर ने डेता हं देता हूं देता हूं मैं यह ले यह ले शेर चाहर चाहर पल्ले चराफ़ से 10 जार रोपय माल रही थी नहीं दिये दो दोगरी से पीशार रोपय लेकर आई हूं ओ बगवान क्या जमा प्रिया हूं कौन प्रिया अरे उस दिन वाली किस दिन वाली अरे उस दिन वाली चलो बताती हूं तुम्हारा घर है तो फिर भेश बदलने की क्या जोरत थी सब कुछ तुम्हारे खातिर किया मेरी खातिर तुम्हें पाने के लिए 10,000 रुपयों की जरूरत थी मुझे पाने के लिए 10,000 की जरूरत थी क्यों बुद्धु महाशे मुझे तुमसे प्यार हो गया है प्यार हाँ बाबा मैं तुम्हें दिल दे बैठी हूं दिल दे बैठी कर दो कर दो कर दो कर दो हसी ही समा है प्यार का सरा मेरे करीब मत वाला दिल के रहा लाली लगों की चुरा हसी समा है प्यार का सरा मेरे करीब होता है जो इस रात में होने दे होने दे अव होने दे दो चार पल इन बाहों में सोने दे सोने अब सोने दे इखरी हुई जर्फे मेरे आके ये तू सजाओ मुझे तेरा खुमार है ये नख परार है मत वाल दिल के रहा लाली लगों की तू रखा हसी समय है प्यार का जरा मेरे परीब आख बेताबिया पढ़ने लगी जादो है जादो है जादो है तेरी बातों में बदोश मैं हो जाओंगा कोई तो नशा है तेरी आखों में ना दानिया हो जाएंगी ना छेड़ी दिल रुबाद नहीं नहीं अभी नहीं खता नहों कोई कहीं मत वाल दिल के रहा लाले लवों की चुरा हसी समा है प्यार का जरा मेरे परीब आ के क्या मुझे हो गया जाने कहा हो गया मैं अमेरका से आया तो मुझे पता चला के मेरे भाई का एक्सिडेंट नहीं कतल हुआ और उस कतल का जिम्मेदार है अंकुष राज ये हैलो अंकुष राज इस शहर का निहायद ही शरीफ आदमी है बदमाशों का शराफत का चोला पहना कर आप कानून और इस वर्दी की बेजुति कर रहें उसके इंफ्लूएंस में आकर आप सचाई को छुपाने की कोशिश कर रहें मैं खुद एक क्रिमिनल लाइर हुँ इंस्पेक्टर और इस केस को री ओपन करवा के हरहाल में सचाई की तह तक पहुंचके रहूंगा कि किशोरी लाल मर्डर केस रियोपन करने के लिए किशोरी लाल का वकिल भाई अमेरिका से यहां पहुचा है वो किशनलाल है कहां अजया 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 प्रभ्प्रु मिया खेखे थे खेखे खेखेंगा एफ ब्रोप खेखे खेखेंगे हैं प्रोप्राइब। क्या, मेरा भाई जेल में है, मेरे भाई को जेल में भेज़ दिया क्या, और तुम देखते रहे, लेकिन उसमें मैं और कर भी कह सकता हूँ, जेलर ने तुम्हारे भाई को खत्ल करते वक्त खुद के आखों से देखा था, और उसने आदालत में ऐसी गवाई भी दी, और एक बार जेलर के नजरों में मुझ्रीम आ जाए, तो उसका बचना नामुम्किन होता है, जेलर, कौन है जेलर, सिध्धान, सिध्धान कुमार, मै मैं उससे मिलना चाहता हूँ, भाईया, भाईया मुझे बचा लो, इस जेलर न मेरे को बाहुत पार रहा है, नहीं विखिल, तुम परिशान मत हो, तुम्हारी ये हालत करने वालों को, मैं बात में देखूँगा, लेकिन कल सुरज डूपने से पहले, तुम जेल से बाहर हो होगे, चाहे उसके लिए, मुझे ये जमीन आसमान एक करना पड़े, इसके लिए बाहर जाने का हर रास्ता बंद हो चुका है, अब सिर्फ एक रास्ता बाती है, जो हर खुनी को फांसी के फंदे तक ले जाता है, तो तुम ही हो वो जेलर, जिसने मेरे भाई को बगड़ा पेकार में इतनी तकलिफ की, बोलो, मेरे भाई को छोड़ने के लिए, इतने रुपए चाहिए, सोच के रहे हो, जो मांगना हो, मांग लो, मैं अपने भाई के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, तो जाओ, किसी मंदिर में जाकर उसकी आत्मा की शांती के लिए प्रात्थना कर क्योंके दुनिया की सारी दौलत भी इस जेलर को खरिद नहीं सकती, जेलर, आग में इतना घीमत डालो, कि तुम भी चल जाओ, चीता में आग लगाने वाले जलने से नहीं डरते, अब तुमारे भाई की चीता तयार हो रही है, किसकी चीता कब चलेगी, ये तो बात में दे लेका जाएगा, लेकिन आज इतना जान लो, कि कल सूरज दूपने से पहले, मेरा भाई इस जेल से बाहर होगा, तुम रोक सको तो, रोक के देख लेना, आँ, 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 जाने से पहले इतना जान लीजिए मिस्टर अंकोश राज, ये तुमारे पास जितनी अकल, जितनी चलाकी, जितनी ताकत है, सब लगा लेगा, फिर भी ये तुमारा भाई, कल रात यहीं मिलेगा, और ये मेरा चैलेंज देगा, जेलर, और अगर मैं इसे, कल निकालने क्या है तो, तो ये सिद्धान कुमार शर्मा, ये जेलर की वर्दी हमेशा के लिए उतार देगा अविथा है और जुक, और निकालनना है, सर अभी इंफोरमिशन है, कि अंकु शराज सब सादिाए पर च्याश technीist अश्जा है लेकिन देखना कि ये बात रमिश्ट तक में ही पहुंचता है ओके सर्थ खेलो मेरा भाई मेरे लिए पैरूल ओडर ला रहा है तुम मुझे कहां ले जा रहा हूँ तुझ ऐसे जगा ले जाता हूँ जा पे रूल तक हाँ कोई निच्छ लासना जाता हूँ कोई बाता है । करो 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 अज़िए जियो पर अपर करा करना कि ज़ए ज़ाव क्या दिखरे हो कि यह लिजिए जेलर विक्की को परोल पर छोड़ने का ओर्डर और अभी सूरज डूबने में पूरे दो घंटे बाकी हैं अब आप विक्की को छोड़ेंगे या फिर अपनी बर्दी बतारेंगे यह पेरोल का ओडर उसके पिछले अपराद के लिए दिया है लेकिन आज उसने एक और अपराद किया है जेल से भागने का जो इस ओडर में शामिल नहीं है इसी लिए वो इसी जेल में रहेगा वैसे सूरज डूबने में अभी भी दो घंटे बाकी है कुछ करना चाहते हो तो कर लो जरूर करूंगा और सारी दुनिया देखेगी कि अंकुष राज क्या कर सकता है मैं तुझ से अपने भाई की हर चीक हर आंसू का हिसाब लूगा जिस तरह तु मुझे दड़ पा रहा है उसी तरह तु भी दड़ेगा खून के आंसू रोएगा और कुछ नहीं कर सकेगा कुछ नहीं कर सकेगा आओ जाओ जाता हमा कोई रहता है नहीं है यहां तो बोट मॉले मैं और कहां से寂स्पल करूड operate कहीं दबए अपनी म हूँppt कर ले अपनी ही माले माद मैं आ कई अनार कली कहां Lives भगवाण मे Means कहां आट बत दो गा 때도 मान हता हिए माफ कर मेरे माः घल क्यूर्प क्यWith भगवाण मैं कहां क्यों कर इससे तुम्हें शादी करूंगी तेर को शरब नहीं आती है तेरे को शरब नहीं आती हमारे गर में ढाका डालते हुए मैं तो छोटा मटा चोर हुँ लेकिन आप तो दीन दाड़ सिनल पर गाड़ियां रोकर शेरीफ को लुटती हो वो क्या कम है क्या अगर मेरे राजा कुछ दंदा चले अगज मेरे राजा कुछ दंदा चले प्रिया तुम भबी से मिलतों आतो सुनो बाभी क्या है अमर नमस्ते यह कौन है भाभी यह वही वही कौन अमर वही भाभी मैंने आपसे बातों की थी ना कि वो मेरी वो समझ गई तो यह प्यार का मुकदमा है कहीं भाभी के फुल स्टेशन में ना चला जाए इसलिए भाभी के कोट में लाए गया है सुनो तुमसे जो पूछा जाए उस प्रिया तुम अमर से प्यार करती हो जी हां इसलिए तो जितना सवाल पूछा जाए उतना ही जवाब दो तुम दोनों के पैरेंट्स इस बात को जानते हैं नहीं अगर उन्होंने तुम दोनों के शादी से इंकार कर दिया तो तुम क्या करोगी तो फिर हम बगावत कर दें तुम दोनों की प्यार की खादे हम सुप्रीम कोट तक जाएंगे इसका मतलब कि इस कोट में हम जीत गए हाँ मैरी इस ग्रांटिप हभीब मैं जरब तिया को घर छोड़कर आता हूँ चलो कैसी थी वकिल साइबा रोको रोको तो बहा भी किसके थी जेलर का भाई मेरी बेटी के साथ चलो डेवर आम सॉरी मिस्टर शर्मा मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता आपका अपनी इज़त का अहसास नहीं है क्या सुचता आपका भाई आप पुलिस में है इसने उसकी सारी गलतियों को नजर रंदास कर दिया जाएगा भाई वाव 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 बड़े उचे विचार है जेलर साभ आपके बड़ी प्रसन्नता हुई आपसे मिलके आपकी तारीफ? मेरी तारीफ मेरी तारीफ सुनके क्या करेंगे आप तारीफ अपने भाई की सुनिए जो रॉमियों बनकर सड़क पर शरीफ लड़कियों को छेरता फिरता है ठाना जाना हराम कर दिया उनका क्या कह रहे हैं आप? सही कह रहा हूँ मैं लुख कर रहा हैं आपका भाई मेरी बेटी मेरे डोले डाला है उसे अपने प्रेम जारें भशाकर मेरी करों के डॉला धरब्वनाचाहता है जा बखवास कर रहा ही बखवास नहीं सै कह रहा हूँ अरे पैशा कवाना है तो मैंनत करके कवाओ शराफत की जिन्दगी जीओ दूसरे की हराम की कमाई खाओ क्या यही सिकाया है आपने अपने बातों बस बस आप जाएए मैं दिखता हूँ यह सब तुम्हारी बज़े से हुआ है आज तक किसी की हिमाद नहीं थी कि मेरे समने उची आवाद में बात कर सके लेकिन आज मेरे ही रफ्तर में एक मामूली इंसान ने सब के समने मुझे जलील किया उसने आरोब लगाया कि मेरे पास अपनी बेहनों की शादी कराने के लिए पैसे नहीं है इसलिए मैंने तुम्हें भेजा कि जाओ किसी मालडा लड़की को अपने प्रेम जल में फसा कर उससे शादी करो उस इकलोटी बेटी के बाप की दौलत हसिल करो जिससे सित्तान कुमा शर्मा अपनी बेहनों की शादी करा सके हाँ वाँ वाँ भाई वाँ बाद बड़ा काम किया है तुमने इतने सालों से जो इजद मैंने बनाई थी वाज उसे खाक में मिला दी तुमने अरे पैसो के इतनी जरूवत थी तो मुझे बोलता मैं ये घर बार बेच का तुझे पैसे लाकर देता लेकिन पैसो के लिए प्यार करना एक मालदा लड़की को अपने प्रेम जाल में फसाना चीच चीच अब चुब भी कीजिए जो मुँमे आ रहा है बोलते जा रहे है आप और अमर तुम चुब चाप ख़ड़े सुन क्यों रहे हो जवाब क्यों ने देते अपने भाई को सच क्या है कह क्यों नहीं देते तुम क्या जवाब तुम्हें बाबी क्या बता हूं मैं कौन मानेगा मेरी बात अरे भाबी मैं तो एक खोटा सिक्का हूँ बेकार बदमाश आवा रहा हूँ पैसों के लिए प्यार करने वाला दौलत के लिए एक मालदार लड़की को अपने प्रेम जाल में फंसाने वाला अरे भाबी कौन करेगा मेरी बात पर विश्वास अरे इनके लिए तो वही सचा जो उस लड़की के बाप ने इनसे कह दिया इनसे कह दिया कि मैं बुरा हूँ और मेरा भाई मान गया आके ही परस पड़े मुझ पर सारे आरोप लगा दिये इन्होंने मुझ पर अब ये भी नहीं पूछा कि क्या सही है या गलत क्यूं अधिक जब एक बडा भाई एक छोटे भाई को गालिया देने लगे तब एक छोटा भाई सी बाय चुप रहने को कुydd कुछ ने किसा अमर अहीं भाभी मुझे कोई सफाही नहीं देनी everyone मुझे कुछ सफ़ा ही नहीं दे लिए अमर तुम अमर के पारे में हमेशा ऐसा क्यों सोचते हो तुम सच जानना चाहते हो तो सुनो अमर ने किसी लड़की को नहीं फसाया है मुहबबत की पहली पहल उस लड़की ने की थी अब दोनों एक दूसर से प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं अब जाकर उस सेख से कह देना हम थूपते हैं उसकी दौलत पर हमें उसकी एक कॉड़ी भी नहीं चाहिए घर में इतना सब कुछ हो जाता है और मुझे कोई कुछ नहीं बताता अखिर वो मेरा भाई है कोई पराया तो नहीं लड़की कैसी है तुम्हें पसंदा है बहुत अची है उन दोनों की शादी मैं करवाऊंगा अखिर मैं बड़ा भाई हूँ ऐसे ही होता है होता है अरे अमर तू ते गुसे मैं का जा रहा है से दॉलत राम को भाईया की बेजजदी का जवाब नहीं देखो मुझे 25 लाग रुपे चाहिए तेरे हो या नहीं नहीं जो आगमी अपनी बात का पक्का नहीं मैं उसके साथ कोई बिजनस नहीं करता पहले मुझे 2 क्रोड पर वापस करो कर flight करioni कर दो कर दो लोकिस सब मैं दौलत राब बूर रहा हूँ खर पर आती प्लीज मुझे काउटेक किजिए गारे यह क्या कहा था तुमने मेरे भाई से उन्होंने मुझे तुम्हारी मालगार बेटी को अपने प्रेम जान में फसाने के लिए बेजा है ताकि मैं तुम्हारी ये दौलत हरप क की तो जाओं बाहर जाके थुको यह कैकरने sthpc kth एस नहीं दの कि नहीं का सूरज जुभणे जुब्रे से पहले अगर तुंने मेरे भाई से माफी नहीं मगी questa तो समझ लेना तेरी जिन्दगी का सूरज हमेशा के लिए टूप किया जेलर से बतला ले लेंगा यही एक मौका है तो कुछ तुम गई नहीं अब तक? अमर बड़े गुस्से में जा रहा है क्या बात है? अरे कमबक्त कर रहा था जाके मेरे भाई से माफी माँगो वरना जान से मार दूँगा चाकु दिखा के मुझे धमकी दे रहा था यही चाकु? हाँ यानि इस पर उसकी उंगलियों के निशान भी होंगे बेशक यह तो चेरर का भाई है न? हाँ उसका भाई है इसके भाई ने मेरे भाई को भाई को भाई था अब मैं इसे भाई होंगा ओ doing तुमने मुझसे 2 कुरोड मगाता था न? था नही नहीं तुम मुझे पुट पात पे भेजने वाले थे नहीं एसी कोई बात प्राद है लेकिन मैं तुझे भेज़ता हूँ उपर पुली स्टेशन, अंकुष राज बोल रहा हूँ यहां तो आलत राम का खुन हो क्या है वार नाजा हाँ अमर अभी तक घर नहीं आया है नहीं मैं उसी की राह देख रहे हूँ फिकर मत करो काली मैं सेट दालाद राम जी से बात करके अमर और सिमा की शादी पाकी कर दोए वार आप सुनो हालो मैं इंस्पेक्टर कपूर बुल रहा हूँ हाँ बोलिये अमर शर्मागर पे है जी है क्यों सेट डवलत राम का कदल होगी क्या उनकी लाश के पास जो सबूत मिले है वो अमर को फुनी कर आप देए हमारे पास उसके गिरफदरी का वारन भी है यह क्यों कर आप यह कर काम किसका फोन था तुम सेट डवलत राम के घर गए थे जी क्यों आपकी बेशती का बदला लेने मेरी बेशती का चबाब तुमने इसके खून से दिया खून यह क्या कह रहे है आप हाँ सेट डॉलर राम का खून इसने किया भाया मैं किसी खून के बारे में कुछ नहीं जानता लेकिन मैं तुम्हे अच्छी तरह से जानता हूँ बच्पन से लेके आज तक अवारा गर्दी के सिभाए तुम्हे कुछ नहीं किया काश्यों एक बार मेरे अधर्च को अपना कर अपनी जिंदवी को सामाने की कोशिश करते तो आज यह तिन देखना नसीब नहीं तो आज अवे यगीन किजा मैंने किसी का खून नहीं किया वैसे भी आप मेरी बात के यगीन क्यों करेंगे अब अब आज अब हाँ अब हो ऊजब तरह कि अब आ दो चार दिन इस कोथड़ी में रहे गा सब जाए जाए याण पॉस्टर्ड यह क्या हो रहा है अपने साथ मुझे क्यों मर वारा रा है डर मत पॉंटेर जब अमने मटर्किया ही नहीं तो हमें किस वाद कर हरे अमर यही तो टेंशन है ना हमने मर्डर किया नहीं फिर भी हम लॉक अगर मर्डर किया होता है फिर लॉक अपने होते तो बात समझ में आती है लख्टा किसी की साजिश का शिकार बन गए तो फिर अपनी करनी का फल तू भोग मुझे क्यों हावालात की हवा के ला रहा है तू मेरा तो दम खुटता है यह खुटता नहीं साले अच्छो अच्छों का दम निकल जाता यहाँ पर जिस दिन फाजी का फंदा तूमारे गले में होगा उस दिन समझोगे तू आखिर कब तक आंसु बाहती रहोगी रोने से तुम्हारे डैडी तो तुम्हें पापस मिन अच्छाए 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 मैं तुम्हारे साथ हूँ, आप्रिया शादी के बाद जो गाउन हमेशा के लिए उतार दिया था अज फिर उसे पैनोगी अमर के लिए वकालत करने जा रही है और जब मैं कहता था तो उसे लाड़ प्यार से मत बिगाड़ो तब तुम्ने मेरी एक ना सुनी अज देख लिए उसका नतिजा अज वोई खुनी बन गया है उसे फासी के भंदे से कोई नहीं बचा सकता मैं बचाओंगी उसे क्योंकि मैं जानती हूँ अमर बेगुना है उसे कोई खुन नहीं किया अमर कभी खुन कर ही नहीं सकता तुम्हारे पियान ने तुम्हें आंधा कर दिया है तुम जानती को कि सारे समुत। तुम जानती हो कि सारे सबूत। सारे गवाव़ उसके खिलाफ है शाहर के बड़े-बड़े होउट्रों ने unc Since लेनी से इंकार कर दिया जाहे सबूतों का फंदा कितना ही मजबूत क्यों न हो बस मुझे आपका आशिरवाद चाहिए मेरा आशिरवाद तो सदा तुमारे साथ है पर क्या ही ये तेरे भाई को बजा सकेगा यौर ऑनर सेठ दौलत राम के चोगीदार बहदर सिंग ने अभी अभी बयान दिया कि वारदात की रात मुल्जिम अमर कुमार बहुती गुसे में अंदर जा रहा था और उसने ये भी सुना था कि मुल्जिम आमर कुमार सेठ दौलत राम को जान से मार देने की धंकी दे रहा था जेस चुरे से उनका खून हुआ मुल्जिम आमर कुमार की उंगलियों के निशान इस बात को साबित करते हैं कि सेट दौलत राम का खून मुलजिम अमर कुमार ने ही किया मिस्रिश शीला शर्मा आपको इस चौकिदार से कुछ पूछना है यस मीलाड तुम सेट दौलत राम के यहां कितने साल से हो तीन साल से मडम क्या काम करते हो चौकिदारी सेट जी का खून कहा हुआ था उनकी कमरे में उनका कमरा गेट से कितनी दूरी पर है सामने एक बड़ा गार्डन है फासला सौकस का होगा अच्छ जब अमर वहां आया था तो तुम क्या गेट पर थे जी हां और तुमने अमर को अंदर जाने दिया जी नहीं मैंने उनने रोकने की कोशिश की वह बहुत गुस्से में थी मुझे जोड सो धक्का दिया और मैंचा के गेट से चकराया उसके बाद में बेहोश हो गया और मुझे पता नि उसके बाद क्या हुआ फिर तुम्हें पता कब लगा कि सेट जी का खून हो गया है जमें होश में आया तो वहाँ पुलिस मौजूद थी यानि जब सेट जी का खून हुआ तुम बेहोश थे जी एट सॉल तुम जा सकते हो तन्यवाद योर और ये पॉइंट नोट किया जाए अब मैं सब इंस्पेक्टर रविंद्र आपो कैसे पता चला कि छुरी पर उंगलियों के निशान अमर कुमार के हैं मुझूरिम को गिरफतार करने के बाद उसके उंगलियों के निशान लिये जाते हैं उसके बार फिंगर्पिंट्स एक्सपर्ट लाश के पास मिले हुए हत्यारों पर पाए गए निशान मैच कर मुझे आमर के उंगलियों के निशान और चकुपे पाए गए हुए निशान हूब हूब मिलते हैं मिलते हैं या थोड़ा सा फर्क है जी नहीं दोनों निशान एक ही शक्स के हैं ओके इसमें क्या है जड़ा देखिए यह यह तो चुरा है अब इस चुरे पर आपकी उंगलियों के निशान पड़ गए है जी अगर मैं इस चुरे से किसी का खून करूं तो क्या मेरी उंगलियों के निशान इस चुरे पर आ सकते हैं जी जी नहीं यानि कि खून मैंने किया है मगर फक्ड़े जाएंगे आप क् कि इस चुरे पर उंग्लियों के निशान आपके हैं सब इंस्पेक्टर रविंद्र कपूर क्या ऐसा हो सकता है जी जी हो तो सकता है तेंक यू यू मिकूर हर खून के पीछे कोई न कोई मकसद जरूर होता है लेकिन अमर कुमार के लिए ये खून करने का कोई मकसद नहीं था इसमे कोई शक नहीं कि अमर कुमार वहा गया था घुसे में था हाथ में चुरा था और ये भी सच है कि अमर ने सेक जी को धंकाया कि आए ना वो उसके भाई का अपमान ना करे सरकारी वकील सहाब भी ये मानते है कि अमर ने सेट जी को धमकाया अगर खून करना ही था तो अमर धमकाता ही क्यूं और इसके अलावा सरकारी वकील सहाब ने ऐसा एक भी गवा पेश नहीं किया जिसने अमर कुमार को खून करते देखा हो इन तमाम बातों से ये साफ जहीर होता है मिलॉर्ड कि अमर कुमार बे गुना है उस पर लगाए गए तमाम इलजाम बे बुन्याद है और किसी ने उसे फसाने की कोशिश की है याट सौल मिलॉर्ड यॉर अनर वकील सफाई का कहना है कि मैंने आभी तक कोई ऐसा गवा पेश नहीं किया जिसने अमर को खून करते वे देखा हूँ लेकिन एक गवा मौजूद है यॉर अनर वो है मॉन्टी भल्ला मैं उसे सवाल करना चाहता हूँ येस ग्रैंटे तुम्हारा नाम मॉन्टी भल्ला पुस दिन जब अमर कुमार सेट्थ डौलत राम के घर गया था तुम कहां थू मैं अमर के साथ ही था वहां क्या हुआ वहां वहां अमर ने सेट जी से कहा कि सेट जी की बेटी प्रिया उसे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती पिर सेच जी तो शादी के लिए राजी हो गए, लेकिन आमर इसलिए और प्रिया को अपने प्रेम जाल में फसाए था पिर सेच जी ने सफ इंकार कर दिया आमर को खुना वो वर शूरमस उठाली और सेच जी को धंकारे लगा, आगर उससे पैसे नहीं मिले तो वो आध सेच जी का खून कर देगा नहीं हो रहा नहीं यह सब ढूता है यह ढूता है यह ढूता है उसके बाद क्या हुआ उसके बाद किया हुआ उसके बाद सेच जी और अमर की बीच पे तू तू मैं में शुरू हुआ हमर घुसे में पागलों की तरह चुलाने रगा और मैंने उसे आदमें तेरा खून पीजाओंगा I kill you bastard I kill you vote is adjourned तुम्हारा नाम जेलर साहब को मालू है तुम्हारे बाप का नाम ये भी जेलर साहब को मालू है जेलर साहब को ये भी मालू है ये तुम्हारा गुस्सा तुम्हारी नाक पर रखा रहता है जिसकी वज़े से आज तुम्हें एक खूनी बन कर यह खाड़े है मैंने कोई खून नहीं किया जेलर साहब मैं तो उससे सिर्फ यही पूछने गया था कि तुम्हें मेरे भाई का अपमान क्यों किया हां तुम्हें मेरी मान अपमान की बड़ी चिंता है ना इतने सालों में बनाई हुई इज़त एक मिनिट में मिटा दी मेरे माते पार लिख दिया कि मैं खूनी का भाई हूं मैं सच कहता हूं भाईया मैंने कोई खून नहीं किया अरे बच्पन से लेकर आज तक आपने मेरे किसी बात का विश्वास नहीं किया जब एक बड़ा भाई एक छोटे भाई पर विश्वास न करे तो यह जंता की अदालत क्या विश्वास करेगी तुम्हारे इस लेक्चर से कुछ नहीं होने वाला सारे कवा सारे सबूत तुम बच्पने काना का लिया नहीं क्यों कहते हैं भूग नहीं है या खाना नहीं खाना चाहते है उसके चेल जाने से दुनिया में काम तो नहीं रुख जाएगा खाना लगाओ मैं खाना काऊंगा कर दोक कर दोगना साराँ इस विर से चीज़ का दोड़िया लिए और दूת भून ले दूना hani आई मैं कर देन आई दो मैं समनं नहर 좇ंग तुम अजिन से शेषाज संसरो selến सब तक्दीर का खेल हुमन तक्दीर का खेल तक्दीर तुमने उस दिन ठीक कि खा था हुममन मैं जुर्म के दुनिया से मैं जतना ही दूर जाना चाहता था था उतना ही करीब आता जा रहा मुझ पर कतल कल्साम लगा हुआ है अरे तुम हैसा यह यह ऐसा बुरा फसा है इज यहार बहुत जाली गोगता है जानता हूं अच्छी तरह चानता हूं उसे वLight बड़ा भाई है वो तो तुमको खुश हो जाने चाहिए मैं वो तो तुमको मदद करेगा यहां से निकलने में मेरे भाईया उनमें से नहीं है जो अपने उसूलों पर रिष्टे को कुर्वान कर देते हैं उनकी नजर में उनका भाई नहीं हूं एक मुझ्रिम अरे मेरी बात मानो मैं तुम यहां से भाग निकलो अम तुमारी मदद करेगा तुम क्या समझते हो इस जेल की दिवारे मुझे रोक लेगी तो फिर तुमको रोका किसने मैं मेरी बदकिस्मती नहीं अगर इसकी जगह कोई दूसरी जेल होती न तो मैं कब-कब भाग गया होता है और अपन इस भागने का मतलब है मेरे भाई पर इल्जाम लोग कहेंगे कि उन्होंने मुझे भागने में मदद की थी और मैं अपने भाई के करेक्टर पर ऐसा कोई भी दाग लगाकर अपने खुश्यों की चराख नहीं चला सकता वाख इस दुन्याय में ऐसे भी लोग हैं अब मुध होने से कोई फाइदा नहीं एक बार जो कालिक मूँ पर लग गई वो लग गई अब तो तेरी माशुका भी तुझे नहीं देखेगी वैसे तु फिकर मत कर मैं बाहर जाकर उसे सभाल लूगा क्योंकि तू तो बाहर जा नहीं सकता जेलर का भाई है न अरे वो जेलर इतना कमीना है कि अपने भाई क्या अपने बाप को भी न छोड़े क्यों सुनने सकता क्या ठीक ही तू कहाँ अपनी शान दिखाने के लिए अपनी मानदारी का डंगा बजवाने के लिए अपने भाई को अंदर करवा दिया अब है सुन अरे ऐसे भाई से तो दुश्मान अच्छा एक कुट्टा होता है न, वो कुट्टा भी अपने पिल्लों के हिफाज़त के लिए काठाने को तयार हो जाता है और तेरा भाई, अरे तेरा भाई तो कुट्टे से भी गया भीता है पर तेरा भाई पिल्स वाई बाई तेरा भीता है अखज़ धस अई explores उतिज़, तिस फएसी को से हाँ 流 поним अभाई कि अ ओ Qण मुदासा जान हर दोती हो MONTIE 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 IS ‑‑ MONTIE MONTIE हुआ हुआ है आख हुआ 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 दक्रसाब ठीक है चिंदा की कोई बात नहीं है बाइदर वी ये अमर कॉन है हमारे भाईया है पेहोशी में भी आपकी पतनी अमर को याद कर रही है कहा है वो देखिए उसे यहां बुलाईये जवाई से ज्यादा उसका आना असर करेगा क्या भाई का एक्सिडेंट हो गया हाँ भाईया वो हॉस्पिटल में है और बेहोशी के हालत में सिर्फ आपी को याद कर रही है हमें तो डर है कहीं भाईय को कुछ होना जाए नहीं मुनी तु फिकर मत कर भाईय को कुछ नहीं होगा चलो मुनी तुमारे भाईया आने वाले है चलो कराईय करत मारे प्वभी करत राईया करत फटेड शख्वाशत करत में खव्भाए करतो करत हमनु करते है अगा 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 सर्पार जील से भाग गिया है आप शेहर के हर पुलीस टेशन में खबर कर दो और अबी आ रहा हूं हुआ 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 है तुम यहां खड़े रहो मैं अंदर जा के देखता हूं ठीक है कि शरत जाना देखता है कि अनिवां कि नाचव कि आया जाचा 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 जाचाब दोरे के भी ओम फड़े यह है जो जाचाचा है जो यह है कि उुट है जा है जलागकि बावी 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 अमळ… यह पाभी… मैं जेल तोड कर आया। बादू घाले अमरू दिएलू आपके आपकशनिय जाए ज़ात आया कfarा ही जाताया ह। इसलीक्याद़ मतली यह अच्छा न olmas कुछ हा heter effect डूरी सी पिखते तुम्हारे दुशन हैं। छेकी पिखते हैं dressed in the उसने पैसो के लालच में आकर तुम्हारी खिलाब छूटी गवाही दी है राजू, भाया, भाया मुन्नी, राधा मुन्नी, चाह दरवाजा बन कर किया भाया, बड़े भाया आ रहे है अमर, तुम भाग जाओ यहां से, फ्लीज भाग जाओ जाओ अमर दवाई लिये हैं हाँ भावी ने आज दो बार दवाई लिये है जानती हो, तुम्हारा लाडला देवर जिल से भाग गया है क्या जिल से भाग गया? हाँ, एक के बाद एक गुना करता जा रहा है भगवान दी चाहना, उसे बचा नहीं सकता तुम यहां क्यों आए हो? चले जाओ यहां से I hate you I hate you प्रिया भोज में आओ, यह क्या कर रही हो तुम प्रिया क्या कर रही हो तुम मेरी बात दो सुनो P 뜨yया il मुझ्रिम कहता है मुझ्रिम कहकर अपने प्यार को गाली मत दो प्रिया प्यार, प्यार अपने गले के खुन कर दिया आपको प्रीया प्लीस ट्राइट टॉड़िया मैं खुनी नहीं हूँ प्रीया आखिर तुम तो मुझे गलत मत समझो अरे मौज से बढ़कर क्या सजा हो सकती है मुझे शुचि-खुचि फार्चका पोदा अपने घले में लगा लूँगा मगर या अपने प्वेंप्रनामी का दाग नहीं परदाश कर सकताए प्रीया जब सोच यह शुचो प्रिया मैं तुम्हारे डैट का खुन क्यों करूँगा हाँ प्रिया Micha बसना धंड़े दिमाग से सोचो तुम्हें जवाब खोनी मिल जाएगा क्या हाँ जब तक तुम मेरा साथ नहीं दोगी तब तक मैं असली कातिल को नहीं पकड पांगा कर अब जब तक मैं असली कातिल को नहीं पकड़ता तब तक इस सारी दुनिया मुझे ही कातिल सब्जाएगे प्लीज टाइटो अनेस्टेंड प्रिया, I love you I love you, प्रिया आएटो अनेस्टेंड प्रिया जुम्री तलया से पहुचिने नी ताल में खबर मिली मिलेगा वो मुझको वो पाल में मुदा कोई नों बजा यरोई थे साल में, साल में, साल में, साल में जुम्री तलया से पहुचिने नी ताल में खबर मिली मिलेगा वो मुझको वो पाल में कि अप्र दुटे अजिए एए इस पेलिके शैरी आशिक दे दिल हिन आखके निदे लेके लेवारे इन खोपिदे लेकर मेरा चिंच राकर नाडर वो काद मेरा तहां चुन्च भाए जाके रोकी रहती हों उसके खयार मेन ख़ुद對啊 कोई न बजाया इतने साल में, साल में, है साल में, साल में आरे चुमरी तलाया से पोची ने नी दाल में खबर मिले बिले का वो मुझ को बोबार में मेरी जान का तुष्मन बनतिया मेरा ये जोबन कोई रज उचाया के मेरी ये उचन उसके प्यार में बागल होगे उसके प्यार में पांकल होगे बन गए मैं दिवोनी ऐज़े ही न रल जाए मेरे बरबूर जवानी पाना है पाना उसे तो हर हर में पाना है पाना उसे तो हर हर में खबर मिले मिलेगा वो मच को बोबार में मुंडा कोई ना बसा यारो इते साल में, साल में, साल में, साल में शुम्री तलाया से पहुची न नीतार में ख़बर मिली मिलेगा वो मिच को बबार में चल बैठ काड़ी में, चल दी कर सर, सर मैं मॉंटी बोल्डर हूँ, सर आपने सुना है वो अमर जेल से फरार हो गया अब वो मुझे नहीं छोड़ेगा, वो मुझे बारत ना लेगा सर, आप मुझे बचा लीजी प्लीज कहां से बोल रहे हूँ? सर, क्वालिटी रेस्ट्रोन के सामने से तरो मार, मैं विक्की को बेज रहा हूँ क्वालि भर्लक्षो प्लिकाई! नहीं भीया मैं इसे नहीं छोड़ूगा यही वह सुरागे जिससे मुझे मॉन्टी का पता मिल सकता है कर दो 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 मारी आरहा हा भाई अमर तो यहां आसरत बताता है यह क्या हूँ अमरा को को घोज हुआ क्सुतined इस वक्ता है मैं अभी आरी हूँ अमर भाभी यह सब कैसे वक्ताव cooling सब कर दोल इक ड्हु कुछ नि मेरी बाते छोड़ो भावी, आप पहले ये बताओ कि आप सब कैसे हो आपके बिना घर एक तब सुना है भाईया, कुछ भे अच्छा नहीं लगता अमर, उन्होंने तुम्हारे उपर गोली क्यों चलाई इसमें भाईया का कोई दोश नहीं भावी, वो तो सिर्फ अपना फर्ज निभा रहे थे कहां गयते तुम लोग कहां गयते कहां गयते तुम आपको क्या, हम लोग कहीं भी जाए, कहीं भी खाए, कहीं भी रहे खोश में आकर बात करो फोश तो आप खो बैठे हैं अपनी नौकरी और अपने जूटे उसूलों के चक्कर में आपको ज़रा भी खयाल नहीं आया अपनी परिवार का मैं पुछती हूँ कि अगर आपकी पिस्टॉल की गोली अमर के हाथ की बजाए उसके सीने में लग जाती तो कहा है अमर यह आपकी जेल का कुई सेल नहीं है जहां आपके डर से कोई भी कुछ भी बता देगा कि घर करस्ती का मंदिर है मैं पुछता हूँ अमर कहा है यह लेजी भाया आपकी इस पिस्टॉल में चार गोली आप ही भी पाकी हैं हमें मार देजी लेकिन फिर भी हम आपको कामर भाया का पता नहीं बताएंगे तुम लोग सब मुझे अपना दूश्मन क्यों समझते हो क्या कसूद है मेरा बस इतना के मैं के मांदर आफिसर हूँ अपने फर्स के पदी वफादार हूँ यह मांदारी और वफादारी का सबक बच्पन में ही मेरे माबापने दूद के साथ पिला आया मुझे पर अमर का सुरवार नहीं है उसे कोई खोन नहीं किया है मैंने उसकी आखों में सच्चा ही देखी है यखिनान अमर किसी साधुष का शिकार हो गया है तो फिर चोरों की तरह जेल तोड़कर क्यों भाग गया कानून पर उसे भारुसा क्यों नहीं अपने भाई पर उसे भारुसा क्यों नहीं मेरे सिने में भी दिल है जश्मात है भावना है कौन भाई अपने भाई पर गोली चलाना चाहता है मैंने उसे बहुत समझाए कि अगर नहीं, उसने मुझे गोली चलाने पर मजबूर किया, गोली उसे जरूर लगी, अगर जखम मुझे लगा, जिसका इलाद जिन्द की बार नहीं हो सकता, जिन्द की बार नहीं हो सकता. काफी माल है अंदर, इससे पहले कि बंगले वाले आजाएं, मैं अंदर जाके साफ सफाई करता हूं, ताके इस कंगले का भी छोटे सा कुटिया हो जाए, चड़ जाए बेटा, चड़ जाए सूली पे, कि अजएना भी जाए जाएं, बहुए हो उड़ जए़ोrais खुए होग हो ऊच्छव पेड़ो नहीं हो घूए हो जाएनों रुग हुए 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 अग गुए दो तो नग दिस्टाब तो नग दिस्टाब झाल झाल सिर्णिक भीजिक, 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 थाइबका साथ, भीजिक, भीजिक मेडम आप यहां से बात करेंगी तो दुनिया के दूसरे कोर्वे कोन में सुनाइ दिता है यह है तेलीपोन मेशीन आखिल तरह के जमाना है अग से एक मशीन निकली हुई है अभी एक मशीन निकली है जिसमें बखरा डाल दो तो उसके बदम के सारे पुर्जे अलग अलग निकलते हैं अच्छा फिपड़े के बगरे बगरे अगरे तो कुछ भी नहीं है एक और लेट अगरे निकला है जिसमे बक्रे के फुर्जे फिपड़े तलेजे अतनियां वजडियां खाल गोबर डाल दो बक्रा निकलता है यहां से बनके मैं अरे तो बड़े कमाल के आदमी हो अरे मेरा क्माल तो इसका है आप गहराज में जो आप घर पे नहीं होंगी यह बताता है कि कौन आया कौन गया इसके अरे तो आंसरिंग मशीन है क्या बोले आंसरिंग मशीन है यह तो अच्छा किने पैसे दो मैं आपको आपके बाद इतने पड़े ही दे दीजे क्या है मैं इस वक्त घर पर नहीं हूँ प्लीज अपना नाम और चेलेफोन नंबर लंबी बीप के बाद छोड़ दीजिए मैं बाद में कॉंटेक्ट करूंगी थैंक्स मेरे कारविच टेलिफोन फैक्स आंसरिंग मशीन मेरी इतन खाते बड़ी काटते एक इतु आई यह रोमा ड मैंने मना किया था ना डालिंग मैंने सोचा एक तो आप इमानदार पुलिस ओफिसर हो और मुझे कोई गलत तो करना नहीं है फिर रिश्वत के पैसों से जितने कपड़ मैंने आपके लिए खरीदे थे सब बेच दिये और उसी से मैंने यह आंसरिंग मशीन खरीद ली क्या बात है यहीं चाकू यानि इस पर उसकी उंगलियों के निशान भी होंगे अब मैं इसे बसाओंगा वो कैसी तुमने मुझे दो करूड मांगा था ना नहीं तुम मुझे भुटबात पे बेचने वाले थे ना नहीं ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन मैं तुझे बेचता हूँ उपर यह यह क्या पत विसी है अंकुष राज मैं जानता हूँ के दौलत राम का खुन तुमी नहीं किया है और इसका सबूत मेरे पास है पापियो कंद करने वाले तुमसे पहले में कई अवतार ले चुके हैं लेकिन इस धर्ती पर ना पाप खत्म हुआ है और ना ही पापी है तुम बड़े लोग अपने आपको समझते क्या हो कि सारी दुनिया तुम्हारे इशारे पर नाचेगी जितना चाहो देश को लुटोगे जब चाहो किसी को माट डालोगे चाहे जिस पर खुन का इल्जाम लगाओगे तुम्हारा खेल खत्म हो गया मिस्टा रंकुष राज ये खेल तुमने शुरू किया था तुमने जब मेरे भाई को जेल में डाला था देखो मेरे भाई को आराम से आजाद खुम रहा है लेकन तुम्हारा भाई फांसी के बंदे से नहीं बस सकता एह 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 ये खेल तुमने शुरू किया था तुमने मैं खापन करूगा तुम् तुम खून के आसुर होगे, लेकिन आज तुम रोना शुरू करते हैं, क्योंकि मैं तुम्हे दॉलत राम के खून के अपराद में, गृफ़तार करने आया। तुम होते कौन हो, मुझे गृफ़तार करने वाले, है। अब ही दिखाता हूँ के मैं कौन हूँ तुम समझते क्या हो, मुझे यहां से ले जा सकते हो कि अकते हो ना सकते हो कि अकते हो कि अकते हो कर दो कर दो जो, जो जो कर दो! करेंगREY! आगे मत बढ़ना पर ना तेरे भाई को गोली मा दोना और कल अखबार में ख़बर छपेगी किये कुछ गुंडे पुलीस मुद्भेड में माले गए कमिशनर साब को खबर कर दो और उन्हें ये भी खबर कर दो कि दौलत राम के खुनी को मैं उनके आफिस लेकर आ रहा हूं ये सब क्या है सर ये अंकुष राजी दौलत राम का खुनी है क्या सुबूत है इसे सुनिए अमर बड़े गुस्से में जा रहा है क्या बात है अरे कमबक्त कर रहा था जाके मेरे भाई से माफी माँगो पर ना जान से मार दूँगा चाकु दिखा के मुझे दमकी दे रहा था यही चाकु यानि इस पर उसकी उंग्लियों के निशान भी होंगे यह तो चेलर का भाई है ना उसका भाई है इसके भाई ने मेरे भाई को भसाया था अब मैं इसे भसाऊँगा वो कैसे तुमने मुझे दूख गुरूड मांगा था ना नहीं नहीं तुम मुझे भुट बात पे बेजने वाले थे ना नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन मैं तुझे भीजता हूँ उपर इताओ अंकुज राज अब फांसी का फंदा तुम्हारी गर्दन में होगा मर गए मेरे भाई को फांसी के फंदे पर चड़ाने वाले कमिश्णर साहब जिस कैसेट के बलबूते पर जेलर साहब इतना कूद रहे हैं जरा ये कैसेट भी सुन लीजिए यस क्या कहा था तुमने मेरे भाई से उन्हों ने मुझे तुम्हारी मालणार बेटी को प्रेम जाल में भशाने कली पेजाए ताकि में तुम्हारी ये दौलत हरब कर सकूँ अरे थोखता हूं मैं तुम्हारी इस दौलत पर तो जाओ बाहर जा के थूको यहां के करने आया हो यह पूछने आया हो कि तुमारी हिम्मत कैसे हुए मेरे भाई का अपमान कर लेकी अपमान किया तो क्या हुआ क्या कर लेगा तू जा कर लूँगा अभी बताता हूं तौलत राम या जा गो क्या कर दिये तुने सिर्ट जी का खून कर दिया कमिशनर सहाब अब आप ही जानते हो कितने बड़े इजद्दार आजमी है ये कितनी बड़ी पोजिशन है शेर्मेन की अगर ये चाहें तो तुम एक सेकिंड में सेस्पेंड करा सकते हैं आप सिफारिशों के बोच तले दबे हुए हैं जानते हो तुम किस से बात कर रहे हो आई पीएस ओफिसर से स्पेंड करने का हक इस जैसा आत्मी कैसे रख सकता है इससे बड़ी शरम की बाद हमारे डिपाडमेंट के लिए क्या हो सकती है असर आपको तखली बठाने की कोई सरुवत नहीं है मैं खुद डिजाइन दे रहा हूँ क्योंकि मुझे अपने परिवार का फर्स निबाना है एक पड़े भाई का फर्स निबाना है आज के यूग में सचे इंसान की कोई किमत नहीं है वफादारी की कोई किमत नहीं है इमानदारी की कोई किमत नहीं है में अपने वर्ज की खातिर मन को मार कर भाई के रिष्टर तक को कुपान कर दिया शिला मैं बचाँ गवा भाई को ज लोगो की सावजेश का शिकार मेरा भाई हुआ है उन लोगे का परदा फाश करके मैं अमर को बेगुना साबित करूगा अमर को बेगुना साबित करने के लिए आपको मॉंटी जाहिए मैं अपने दोस अमर को अची तरह से जानता हूँ इंतकाम का जुरून जब उसके सर पर चड़ जाएगा वो वो जख्मी शेर की तरह बन जाएगा मुझे तो वह हर्किस नहीं छोड़ेगा लेकिन मेरे साथ-साथ आपके लिए भी वो मुसीबत बन जाएगा हाँ मेरे रिए जैसे कि आप जानते ही नहीं सेख दॉलत राम का खून अमर ने नहीं आप ने किया था हाँ आपने डूंट बलड़ी सेट आट आएंदा ये बात अपनी सुबान पर कभी मत लाना इसलिए तुम्हें पैसा दिया गया समझे आओ विकी जी विया आज शाम की फ्लाइट से इसे तिल्ली भेजना है और तुम वहां से सीधे फॉरण जाओके हलो मैं प्रिया बोल रही हूं अंकु श्राज के घर से मुझे अभी अभी पता चला है कि उन्होंने अमर को विकी के जरीए अपनी साज़िश का शिकार बनाया है तुम कहां से बोल रही हो अप मेरी चिंता छोड़िए आप फॉरण जाकर विकी को एरपोर्ट पकड़ अश्राज कर दोड़िए अजय और यार विकारा गार बनाया है फुर्ट अजय अभी विकी को सुर्ट है अभी अफुम कहां से बद्सक्राज कर अबगी अबाए रिपकी को झांब औरे कि अःद़िशंय को और परे लुब time तुम अरप कर दो कि जाख कि अजय को समझ गया ने जेलर अब चुचा अब मेरे पीछ आजाओ वन्ना तुम्हारे भाई की जान को खत्रा आऊ सकता है कि अज़ाओ कि आए ये जेलर साथ मॉन्टी को पकड़ कर तुम अपने भाई को बेगुना साबित करना चाहते हो लेकिन वक्त ने तुम्हारा साथ नहीं मेरा साथ दिया है कि वो देखो तुमने मॉन्टी को पकड़ कर कौन सा तीर बारा है ये तो पैसो के लिए घास भी खाता है कि इसे कुछ रूबया और दूंतो ये तेरा भी खुन कर देगा अंकुष राज ये सच है कि उस वक्त में पैसो कली घास खाय करता था बहुत कुछ करता था लेकिन अब मैं प्रायश्चित कर रहा हूं अब मैं जेलर साब के साथ हाथ मिला कर तुम जैसे गुंडों और गुनेगारों को सजा दिलवाऊंगा इसको लेके जाओ जेलर साब ज्यादा टेंशन लेकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते जरा इस टीवी की तरफ देखो प्रायश्चित कर दो एक कदम भी आके बढ़ा होगे तो इस रिमोट से तुम्हारे सारी फैमिली को खत्म कर तुका अब देखो जेलर तुमने मेरे भाई को अलग करने की बहुत कोशिश की मुझे खून के आंसं तक रुलाए लेगे अब शत्रंज की बाजी प्लग के अब बाजी मेरे हाथ रहे अब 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 अमर तुम अपने भाई को तब तक मारोगे जब तक उसकी जान नहीं निकल जाती कहें तुम्हारे हाथ भाई के लिए जजबात में रुक गए तो फिर मैं जजबात ही हो जाओंगा समझें अब अब शुरू हो जाओ अब शुरू हो जाओ अब एक सिंदे की कवागे तेरे हमें छे सिंदगी है मार मुझे शायद भावान की यही मर्जी आरे मार मैं आपको नहीं मार सकता भीया में काता हैं मैंने बार सकता हम मार मुझे मार मुझे मार मुझे मार मुझे मार क्यों मी व Torah कमार लोचा कि कमार न बाओ अक मार बुरे बाल हुप ए करूआ येि 건데 हुप ए हुद ध आए कहिष को कच रप लुड़ः और आफिझ टॉड़ः द dramas लेल आटाङkt लगर कर को पन हमादा हुड प चले कर का वादा Web लोगर को लोगर हो लिए़च मैंईग को मैं, लोगर कॉ़प़दे! कर लोगर vị हुड़़ यह प्याओ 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 प् कि अजया थूएर कि अड़ कुप लुष करेंग इस कि इस कि यह और रहाँ हैね लड़ो ! पर यह पर अजय को अजय को अजय कि तमाम सबूतों वगवाहों को मद्दे नजर रखते हुए दफाटीं सदों के तहत यह अदालत कतल के जुर्म में इन मुझ्रमों को तो हम रकाइप की सजा सुनाती है और यह यह अजय की सजा अजय को धाँ आमनादब तेने सुब्सद्ट करें आगे पजयराएब कर दो कि के दो भर एक जान आगे आगी हो एक हो थे जह सेस्ट करेंगा आगे निषय में तेक हुआ होुआ के अपड़ कि अबस्ट का अबस्ट करेंगे कि।